24 घंटे बीत चुके हैं यहाँ पर। बारसा को तो समझ में आता है कि बारसा यहाँ पर हंसे प्ले और उस मोमेंटम पे आ रही है, चढ़ रही है, खेल रही है, बढ़िया है, तो उनकी हाइप समझ में आती है। real madrid की हाइप ना काफ़ी सुपरस्टिशियस थी, मतलब काफ़ी अंधविश्वासी थी, खेल अच्छा नहीं रहे थे, लेकिन एम्बापे है, एम्बापे को लेके आए, विनीसियस बैलेंडोर वर्दी है, जीतेगा या नहीं जीतेगा वो आज 12 घंटे में पता चलेगा। बेलिंगम ऑफ कोर्स अपने पूरे हर एक पेनी, हर एक फूटी कौड़ी को यहाँ पर वो वर्थ प्रूव करता हुआ आ रहा है, और आप यहाँ पर लालिगा के टाइटल होल्डर हो और आप चैंपियंस लीग विनर हो। समझ में आता है कि भाई हाइप है, मतलब अगर दुनिया में कोई टीम है जिसको barcelona को हराना चाहिए, अगर अपना यहाँ पर लोहा मनवाना है, तो वो real madrid थी, और हराया क्या, चीथड़े उड़ा दिए भाई, पैंटी गीली हो गई। लेकिन ऐसे में real madrid का फैन 24 घंटे बाद क्या सोचेगा? उसको क्या चाहिए? उसको चाहिए एक रिएक्शन, उसको चाहिए एक सहारा, उसको चाहिए भाई एक ऐसा सोर्स, एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि बता सके कि भाई आने वाले दिनों में जो ये बदतर हालत देखने को मिली है पिछले 24 घंटे में, ये फिर से नहीं होने वाला, फिर से कहीं ना कहीं कमबैक होने वाला है जिसके लिए real madrid जानती है। और आज के इस एपिसोड में ना थोड़े हार्ट टू हार्ट बात करेंगे। ऑफकोर्स यहाँ पर थोड़ी फैक्चुअल और थोड़े अंदर की सोर्सेज को हम लोग स्टेट करेंगे, लेकिन थोड़ा यहाँ पर एक फैन टू फैन कम्युनिकेशन रखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले फैक्चुअल समझ लेते हैं। जैसे अभी तक बोला क्या जा रहा है, हुआ तो कुछ नहीं है, क्या होगा नहीं। देखो अभी बोला यह जा रहा है कि डेफिनेटली यहाँ पर तुमको पता है कि मीडिया इसको हाइप करती है, ठीक है, जो मैड्रिड बेस्ड मीडिया है ना वो भी इसको हाइप करती है। मैड्रिड को पता है कि फैंस क्या सुनना चाह रहे हैं। तो आपको ऐसी खबरें अगर सुनने को मिली कि फ्लोरेंटिनो पेरेज कभी इस एल क्लासिको की हार को नहीं भूलेगा, फ्लोरेंटिनो पेरेज कभी बदला लेगा, फ्लोरेंटिनो पेरेज नहाएगा नहीं नहाएगा, हिला लेगा नहीं हिलाएगा, समझ लो, समझ जाओ कि उसके पीछे एक एजेंडा है, समझ जाओ कि उसके पीछे पैसा छपा हुआ है, समझ जाओ कि किसी ने ऊपर से बोला है। अब यहां पर समझ लेते काम की चीज क्या है। देखो काम की चीज है तो रेलेवो की बात करें, मार्सा की बात करें, दोनों ही आप कह सकते हो कि स्पेनिश लाइक न्यूज़पेपर्स में अच्छी खासी पकड़ जमा के रखे हुए हैं। उन्होंने तो देखो यही कहा है कि कार्लो एंसेलोटी के पास सपोर्ट तो है, सैक की बात नहीं कर रहा है कोई, बट सैक शब्द लेने से कोई कतराएगा नहीं अगर यहां पर कुछ इंप्रूवमेंट ना हुआ। ये बड़ा अंडरस्टैंडिंग है कि लाइक एल क्लासिको एक ऐसा गेम है जहां पर अगर आप इस तरह की परफॉर्मेंस देके हार जाओगे तो यहां पर आप सैक हो सकते हो। लोपेतेगुई सैक हुआ था, सैंटियागो सोलरी कहीं ना कहीं सब इसी बेसिस पे सैक होते थे और पहले भी होते हुए आए हैं। कार्लो एंसेलोटी भाई दो चैंपियन लीग, दो La Liga title, Copa del Rey सब तो जितवा दिया। ऐसे में लेजेंडरी स्टेटस भी रखता है और उसके अच्छा रिलेशन भी है बोर्ड के साथ, इसलिए यहाँ पर लाइक ये वाली बात तो नहीं है। लेकिन अगर आगे चीज़ें ठीक नहीं होती तो सबको पता है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लाइक एम्बापे को बेंच करने से तो वो रहा नहीं, जिस पर हम अभी आगे बात करेंगे, थोड़ी और विविध, थोड़ा और डीप करेंगे, लेकिन कार्लो एंसेलोटी की जॉब खतरे में तो आ सकती है। ऐसे में यहां पर यह भी बताया गया है कि बोर्ड अब आधा बट चुका है, सैक की बात तो कोई नहीं कर रहा, लेकिन इस बात पे तो अब आधा आधा पूरा बट चुका है, या फिर आप कह सकते हो कि एंटी वाले थोड़े ज्यादा हैं कि कार्लो एंसेलोटी कंटिन्यू नहीं कर पाएगा।
Carlo Ancelotti is the weakest link of the Real Madrid. Yes भाई, आप लोग, अपन लोग 2024 में उस पॉइंट पे आ चुके हैं। ये real madrid इतनी इवॉल्व हो चुकी है कि जिस बंदे ने दो चैंपियन लीग, दो लाली का टाइटल जितवाए हैं, बंदे ने दो प्लेयर्स को अपना पहला बैलन डोर यहाँ पर जितवाने जा रहा है, वो करीम बेंजेमा, विनीसियस जूनियर, वो आज कहीं ना कहीं यहाँ पर इस टीम का सबसे कमजोर कड़ी है। And you know the reason why it is like Kylian Mbappe के आने के बाद ये हो रहा है और भी ज़्यादा पोएटिक है। लेकिन यहाँ पर ऑफकोर्स काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि भाई अभी कार्लो एंसेलोटी इसको ठीक कर सकता है, कार्लो एंसेलोटी की रिएक्शन की जरूरत है, ये वो है। अभी तक देखो जितने भी मैंने न्यूज़पेपर्स पढ़े, जितने भी मैंने आर्टिकल्स पढ़े, एम्बापे को कोई घेर नहीं रहा है। काफ़ी लोगों का ये मानना है कि एम्बापे की ऑफसाइड वाला जो मजाक है, जो ट्रोलिंग है, एम्बापे का जो भी ओवर कॉन्फिडेंस है या अंडर कॉन्फिडेंस है या फिर जो भी पुअर परफॉर्मेंस है, ये ठीक हो जाएगा अगर सिस्टम सही हो गया। यानी कि कुल मिला के कहा वही जा रहा है कि मार्कस रैशफोर्ड का जिस तरीके से टैलेंट टेन हैग मिटा रहा है, खैर मैनचेस्टर यूनाइटेड पर आज हम बैलन डोर की लाइव स्ट्रीम में विविध बात करेंगे क्योंकि बहुत टाइम होगा हमारे पास टेन हैग पे, और टेन हैग को तो अलग से पेलूंगा मैं, केश किंग का तेल लगा के या फिर आदिवासी hair oil. But still Mbappe का सिस्टम में लाइक सिस्टम एम्बापे के हिसाब से ना होना कहीं ना कहीं सबसे बड़ा रीजन है कि काफ़ी लोग ये मानते हैं कि एम्बापे इसलिए फेल हो रहा है, ना कि एम्बापे की वजह से पूरा सिस्टम फेल हो रहा है। दोनों में काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, बट I think दोनों कंट्रास्टिंग ओपिनियंस ही हैं। अब देखो, अब यहाँ पर बात करते हैं कि आने वाले टाइम में देखो क्या हो सकता है और क्या होना चाहिए। देखो हो तो ये सकता है कि Real Madrid will do what Real Madrid always do, they will come back. ठीक है, इसके होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़िया है। ये होने के लिए कुछ चीज़ें तो भाई करनी ही पड़ेगी। देखो सबसे पहले ये है कि इस मैच से पहले पिंटरेस्ट पे देखो एक खबर तो आई थी और उस आर्टिकल से real madrid कोई ज़्यादा खुश नहीं है कि यहाँ पर भाई फिजिकल ट्रेनिंग जो हो रही है वो एथलीट्स के लिए होनी चाहिए, ना कि फुटबॉलर्स के लिए। जो real madrid ट्रेनिंग होती है और जिस पे दबदबा लोहा मनवाया जाता है कि भाई पिंटरेस्ट की ट्रेनिंग है और real madrid ये रिलेंटलेस, ये मेंटालिटी कमबैक के पीछे पिंटरेस्ट की जो ट्रेनिंग है, जो शेड्यूल है, वो बहुत बड़ा रोल निभाता है। आज उसी पे ही सवाल खड़े हो रहे हैं। वही वाली बात है, जब आपका पूरा का पूरा घर गिर रहा हो तो आप सारी दीवारों को चेक करते हो कि भाई सीलन किस में या फिर क्रैक किसमें। और अब real madrid का भी कुछ ऐसा ही हाल है कि चल तो कुछ भी नहीं रहा। ऐसे में एंसेलोटी हो या एम्बापे हो या फिर पिंटस हो या फिर मैं हूं, वो हर एक क्रैक पे देख रहे हैं कि भाई पेलना किसको है। इसी के साथ भाई यहां पर एम्बापे का देखना तो पड़ेगा। अब देखो देखो अगर आप गोल्स को वापस से जाके देखोगे ना तो बात तो है कि एम्बापे और विनी का प्रेस ना करना या फिर इनकम्प्लीट करना वो real madrid के प्रेस को बिल्कुल टूथलेस बना देता है, और वो भी the best technical side in the world Barcelona, उसके अगेंस्ट तो आप चल ही नहीं सकते। डॉर्टमुंड नहीं है कि वहां पर एक बार को आप छूट जाओगे। यहाँ पर सेंटर बैक से लेके सेंटर मिड तक हर का हर बंदा आपकी सारी लाइन को तोड़ने के काबिलियत रखता है। ये वो barcelona है। तो आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि भाई देखो, आप आप फोटोज देख लो, आप किसी की वीडियो देख लो, आपको समझ में आ जाएगा कि एम्बापे का प्रेस ना करना ये भी एक बहुत बड़ा डिफेंसिव लैप्स था। एम्बापे को बेंच किया जाना चाहिए।
स्टैटिस्टिकली यस, क्या होगा? नहीं। क्योंकि देखो जहां पर प्रेशर ये है कि भाई real madrid को कमबैक करना है, वहां एक बहुत बड़ा कॉर्पोरेट प्रेशर ये भी है कि कमबैक एम्बापे के थ्रू ही करवाना है। ये है भाई, सिंपल है। This is how like corporate world works भाई। He is a franchisee player. वो अलग, बहुत अलग बात है कि कितनी मामला कितना खराब हो गया, कितना मामला नहीं खराब हुआ, but this is the point कि भाई यहां पर कमबैक तो करवाना है, लेकिन कमबैक एम्बापे के थ्रू ही करवाना है। दूसरी चीज भाई, डिफेंसिव, डिफेंस तो ठीक करना पड़ेगा भाई। ईडर मिलिटाओ और रूडिगर जोकर लग रहे हैं भाई, सीधी सी बात बता रहा हूं मैं। Two one of the best best centre backs आज जोकर लग रहे हैं। आपका मिडफील्ड संभाल नहीं पा रहा, बिल्कुल संभाल नहीं पा रहा। ये डिफेंस इस, क्या मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि barcelona के अगेंस्ट चार गोल खा रही है? नहीं। क्या मैं इसलिए कह रहा हूं कि यहां पर barcelona के अगेंस्ट हम लोग छह सात खा सकते हैं? बट मैं इसलिए कह रहा हूं कि चाहे वो barcelona हो, चाहे वो लास पालमास हो, चाहे वो डेपोर्टिवो हो, चाहे वो कोर यूनिवर्सिटी हो, मारने के करीब सारी टीम आ जाती है। real madrid का पेनल्टी बॉक्स इतना ऑपरेशनल और इतना लाइक एक्सेसिबल कैसे हो सकता है, ये बहुत बड़ा सवाल है। दूसरा पॉइंट, अगर ये कॉर्पोरेट एक विश है और धक्का लगाया जा रहा है कि भाई कमबैक तो एम्बापे के थ्रू ही होना है, मेरे को इससे प्रॉब्लम तो है, बट लाइक ऐसे नहीं कि मैं यार ये क्या हो गया, मैं मतलब वीडियो पे वीडियो बनाए जा रहा हूँ और मैं इसको लाइक कम्युनिटी में बोले ही जा रहा हूँ। मेरे को प्रॉब्लम इससे कि अगर बेलिंगम को अगर मजदूरी ही करवानी है, उससे किसी का भला नहीं होगा। बेलिंगम के सारे गोल सूख गए, ग्यारह गेम्स में पिछली बार या तो दस होंगे या बारह गोल होंगे, इस बार एक भी गोल नहीं है। इस डज it mean कि बेलिंगम बेकार खेल रहा है? नहीं। बट डज it mean कि बेलिंगम का बिल्कुल सही इस्तेमाल हो रहा है? नहीं। मैं ये नहीं कह रहा कि बेलिंगम का इस्तेमाल कैसा हो रहा है कैसा नहीं हो रहा है, इस पर डिपेंड करता है कि उसके कितने गोल आ रहे हैं। बट I am saying कि अगर बेलिंगम के गोल नहीं आ रहे तो वो कंपेंसेट किससे हो रहा है? और आपको यहाँ पर बेलिंगम का जो नया रोल है उससे फायदा किसको हो रहा है? क्या बेलिंगम को हो रहा है, क्या real madrid को हो रहा है, एम्बापे के लाइक लाइक वो कंपेंसेट कर पा रहा है एम्बापे? तीसरी चीज कि भाई ये बिना सिस्टम के इंडिविजुअल ब्रिलियंस की वाइब पे कितने टाइम तक चलेगा? आप दो चैंपियन लीग, दो ला लीगा जीत गए, obviously yes, but you had chemistry. अब आपके पास एम्बापे भी है, और अगर यहाँ पर एम्बापे, विनीसियस और बेलिंगम इन सब पे बहुत बात हो चुकी है, मैंने बहुत बार कहा है कि यहाँ पर एक ही प्रॉब्लम सॉल्वर हो सकता है, एक ही सुपरस्टार हो सकता है, तीन सुपरस्टार नहीं हो सकते, अदरवाइज ये भी क्लब लेवल पे इंग्लैंड फुटबॉल टीम है। चौथी चीज भाई, आर्दा गुलर का आप क्या करोगे? You get the point कि आपके पास मिडफील्ड में क्रिएटिविटी नहीं है। आप, आप मिडफील्ड को यूज ही नहीं करते, आपने मिडफील्ड में दौड़ा रखे हैं घोड़े। आपको चाहिए कि मिडफील्ड वालों के सिर्फ दो पैर होने चाहिए और यहाँ पर चार लंग्स होने चाहिए। बट अगर आर्दा गुलर की बात करें तो यही तो रिस्क आपको लेना पड़ेगा, यही तो रिस्क barcelona लेती है एंड दे ऑलवेज एक्सेल। आप सर बॉबी चार्ल्टन का क्या काम करोगे? एम आई सेइंग कि अगर वो एल क्लासिको में होते तो वो पेल देते? नहीं, बट एटलीस्ट बेट तो होनी चाहिए।
एटलीस्ट यहाँ पर कभी तो यूज करोगे उसके अटैकिंग आउटपुट का। अगर एम्बापे काम नहीं, लाइक एम्बापे का सुपरस्टार होना और real madrid के कमबैक का फेस होना, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। उसको ये बनाने का obsession is the problem. Sir Bobby Charlton है भाई, भाई एंड्रिक है भाई, डायरेक्ट है, he make things happen, he is like, क्योंकि वो है सेंटर फॉरवर्ड, वो है स्ट्राइकर भाई। वो एम्बापे की तरह नहीं कि उसको लेफ्ट से आना है, उसको राइट से आना है, उसको ऐसे ड्रिफ्ट करना है, उसको ड्रिबल करना है, उसको स्पेस चाहिए। वो वहीं खेलता है जहाँ खेलता है, स्ट्राइकर है वो। Same with Arda Guler, you need that creativity from the middle of the park. क्या यहाँ पर हम कंपेंसेट कर पाएंगे डिफेंसिव? वो यहाँ पर सिस्टम बताएगा ना आपका। अब ये क्या बात हुई कि ये अगर हंसी फ्लिक ऐसा सोचने लगा यार पेड्री तो भाग ही नहीं पाएगा, पेड्री तो प्रेस ही नहीं कर पाएगा, तो उसके अटैकिंग आउटपुट का क्या करेंगे? काम करते हैं यहाँ पर मिंगुएजा या फिर उसको ले लेते हैं, ओरियल रोमियो को ले लेते हैं वापस। ऐसा तो नहीं हो पाएगा ना। यू नीड दैट सिस्टम कि आपके बेस्ट अटैकिंग, मेसुत ओजिल भी खेलता था ना, क्या बरो डिफेंस नहीं करता था। और पांचवी सबसे बड़ी चीज, रिजल्ट चाहिए भाई। अब भाई this team can not, can not survive without results. ये तो कोई किसी को भी नहीं मिला आज तक। क्या यहाँ पर इमीडिएटली छह पॉइंट्स आप पीछे हो गए ला लीगा में, चैंपियन लीग में आपको देखना पड़ेगा किस तरीके से आप निपटाने वाले हो। बट अगर एक भी बहुत बड़ा अपसेट आ गया ना, I think even Carlo Ancelotti himself knows that he won't survive this time.